Hello students, welcome to channel sabkuchknow. आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ NCERT math का प्रश्नावली 8.1 में क्वेश्चन नंबर थ्री से आगे। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने प्रश्नावली 8.1 में क्वेश्चन टू तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया गया, दर्शाइए कि यदि एक चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करें तो वह एक समचतुर्भुज होता है। इसमें देखिए क्या कहा कह रहा है कि अगर कोई एक चतुर्भुज है जिसके विकर्ण आपस में समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, दो बराबर भागों में बांटते हैं, तो कह रहा है कि वह क्या होगा, एक समचतुर्भुज होगा। ये हम लोगों को सिद्ध करना है। तो पहले हम लोग फिगर बना के समझते हैं। तो हम लोग एक चतुर्भुज बनाएंगे, हमको समचतुर्भुज सिद्ध करना है, तो हम लोग समचतुर्भुज के तरह का ही फिगर बना लेते हैं। मान लीजिए ये एक चतुर्भुज हो गया, इसी को हम लोगों को सिद्ध करना है कि ये समचतुर्भुज। अब समचतुर्भुज क्या होता है, ऐसा चतुर्भुज जिसमें चारों भुजाएं बराबर हों उसको हम लोग समचतुर्भुज कहते हैं। तो हमको इसमें ये सिद्ध करना होगा ए बी बराबर ए डी बराबर डी सी बराबर सी बी। अगर ये चारों भुजाएं हम लोग बराबर सिद्ध कर लेते हैं तो हम लोग कहेंगे एक समचतुर्भुज है। इसमें और भी दिया गया है, देखिए इसके जो विकर्ण हैं, विकर्ण ए सी और बी डी, ये मान लीजिए ओ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, तो इसके विकर्ण समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। समकोण मतलब दो, समकोण मतलब नब्बे अंश के कोण पर समद्विभाजित करते हैं एक दूसरे को, ये सब नब्बे अंश होगा। और समद्विभाजित करने का मतलब ये इसके बराबर दिया गया है और ये वाला भुज, ये वाला जो है विकर्ण में ओडी जो है इसके बराबर दिया गया है। तो ये ऐसे दिया गया है क्वेश्चन में, हम लोगों को सिद्ध करना। अब ये भुजाएं अगर हम लोग बराबर सिद्ध कर लेते हैं तो हम लोग कहेंगे एक समचतुर्भुज। अब इसके लिए देखिए हम लोग क्या करेंगे, कैसे हम लोग ए बी के बराबर ए डी सिद्ध करेंगे। तो इसके लिए देखिए एक त्रिभुज यहाँ है, एक त्रिभुज यहाँ है, कोई भी हम लोग दो त्रिभुज ले लेंगे एक पास वाला। अब मान लीजिए अगर ये दोनों त्रिभुज हम लोग एक सर्वांगसम दिखा देते हैं तो हम लोग कहेंगे ए बी बराबर ए डी। इस तरह से हमको सिद्ध करना है। तो सबसे पहले लिखेंगे ज्ञात है, एक चतुर्भुज दिया गया है, लिखेंगे एक चतुर्भुज, एक चतुर्भुज ए बी सी डी ये ज्ञात है, और इसके विकर्ण ए सी और बी डी एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। तो ये हम लोग लिखेंगे एक चतुर्भुज ए बी सी डी तथा इसके समकोण पर समकोण पर समद्विभाजित करते हुए विकर्ण एसी और बीडी, विकर्ण एसी और बीडी। देखिए हम लोगों ने लिखा है एक चतुर्भुज दिया गया है एबीसीडी तथा इसके समकोण पर समद्विभाजित करते हुए विकर्ण एसी और बीडी। अब हम लोग लिखेंगे सिद्ध करना है। अगला हेडिंग हम लोग लिखते हैं सिद्ध करना है। सिद्ध करना में हम लोग लिखेंगे, इसको सिद्ध करना है एक समचतुर्भुज है, तो लिखते हैं ABCD समचतुर्भुज है, ये हम लोगों को सिद्ध करना है। अब हम लोग लिखेंगे प्रमाण, रचना कुछ करना नहीं है। अब देखिए प्रमाण में हम लोग कोई भी दो त्रिभुज लेंगे और उसको क्या करेंगे, सर्वांगसम दिखाएंगे। अगर सर्वांगसम हम लोग दिखा लेते हैं तो कह देंगे ए बी के बराबर कौन है, ए डी है। और इधर का इसी प्रकार लिख देंगे डी सी, सी बी भी एक दूसरे के बराबर हैं। तो हम लोग ये और ये त्रिभुज लेते हैं। अब इन दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम दिखाने के लिए तीन चीजें बराबर होना जरूरी है। लिखते हैं त्रिभुज ए ओ बी, ए ओ बी तथा त्रिभुज ए ओ डी में, त्रिभुज ए ओ बी तथा ए ओ डी में। अब इन दोनों त्रिभुजों में हम लोगों को तीन चीजें बराबर करनी है। तो देखिए हम लोग क्या बराबर कर सकते हैं। दोनों त्रिभुजों में ये सभी एक दूसरे को 90 अंश पर काटते हैं। तो यहाँ देखिए ये इस त्रिभुज का हम लोग ओ बी अगर भुजा लेते हैं तो इस त्रिभुज का ओ डी लेंगे, क्योंकि इसके विकर्ण कहा गया समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, दो बराबर भागों में बांटते हैं। तो ओ बी और इस त्रिभुज का ओ डी दोनों बराबर होंगे। तो हम लोग लिखेंगे ओ बी बराबर ओ डी। कारण क्या लिखेंगे, ज्ञात है, ये ज्ञात है कि समकोण पर समद्विभाजित करते हैं।
फिर हम लोग लिखेंगे दूसरा, देखिए ये कोण हम लोग लिख सकते हैं, ये भी समकोण है, ये भी समकोण है दोनों त्रिभुजों में, तो हम लोग इस कोण को लिखना होगा तो लिखेंगे बी ओ ए, लिखेंगे कोण बी ओ ए बराबर होगा कोण ये वाला कोण इस त्रिभुज का D O A, D O A. ये क्या लिखेंगे, लिखेंगे प्रत्येक, प्रत्येक नब्बे अंश या प्रत्येक समकोण है, इसलिए बराबर होगा। तीसरा हम लोग ये कह सकते हैं ये जो ए ओ भुजा है इस वाले त्रिभुज में भी है, इस वाले त्रिभुज में भी है, तो हम लोग लिखेंगे ए ओ बराबर ए ओ, इसको लिखेंगे उभयनिष्ठ। अब तीन चीजें जब दोनों त्रिभुज में बराबर हो गई तो हम लोग कह सकते हैं दोनों त्रिभुज क्या है, सर्वांगसम। हम लोग लिखेंगे इसलिए त्रिभुज ए ओ बी सर्वांगसम त्रिभुज ए ओ डी। अब देखिए दोनों त्रिभुज जब सर्वांगसम है किस रूल से है, भुजा कोण भुजा द्वारा। अब हम लोग क्या लिखेंगे, जब दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए तो हम लोग लिख सकते हैं ए बी बराबर ए डी। हम लोग लिखेंगे इसलिए ए बी बराबर ए डी, लिखेंगे कारण सी पी सी टी द्वारा। तो इस तरह से हम लोगों ने सिद्ध कर लिया है ए बी के बराबर ए डी। हम लोग लिखेंगे इसी प्रकार डी सी के बराबर सी बी। हम लोग लिखेंगे इसी प्रकार डी सी बराबर सी बी, अतः अब पूरा हम लोग लिख लेते हैं ए बी बराबर ए डी बराबर डी सी बराबर बराबर सी बी। अब चारों भुजाएं जब बराबर हो गई तो हम लोग कह सकते हैं कि ये क्या है, समचतुर्भुज है। हम लोग लिखेंगे इसलिए तो लिखेंगे इसलिए ए बी सी डी एक सम चतुर्भुज है। इस तरह से ये क्वेश्चन सिद्ध हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर दिया गया है, दर्शाइए कि एक वर्ग के विकर्ण बराबर होते हैं और परस्पर समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। अब यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक फिगर बनाएंगे। देखिए कह रहा है एक वर्ग के विकर्ण, हम लोग एक वर्ग बनाएंगे। वर्ग आप लोग जानते हैं, वर्ग एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसमें चारों भुजाएं बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण नब्बे अंश के होते हैं। ये एक वर्ग हो गया, मान लीजिए ए बी सी डी। इसमें क्या है कि ये जो कोण होंगे सभी कोण नब्बे नब्बे अंश के होंगे और ये सभी भुजाएं आपस में बराबर होंगी, तो इसको हम लोग कहते हैं वर्ग। पहले से दिया गया दर्शाइए कि एक वर्ग के विकर्ण बराबर होते हैं। विकर्ण कहते हैं ए से हम लोग सी को मिलाएंगे और बी से डी को मिलाएंगे, तो दो विकर्ण हो गए इसके। यहाँ मान लीजिए ये ओ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, तो देखिए हम लोग क्या करेंगे, विकर्ण बराबर होते हैं। एक तो हमको सिद्ध करना है कि ये जो ए सी और बी डी हैं ये दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे, एक तो हमको ये सिद्ध करना है। दूसरा देखिए और कह रहा है परस्पर, परस्पर मतलब आपस में समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। समकोण मतलब यहाँ सभी में नब्बे अंश का कोण बनता है। एक तो ये सिद्ध करना है, एक ही क्वेश्चन में देखिए तीन चीजें सिद्ध करनी है। एक तो विकर्ण बराबर होते हैं ये सिद्ध करना है, दूसरा और परस्पर समकोण पर, एक तो सिद्ध करना है कि आपस में समकोण पर होते हैं और समद्विभाजित करते हैं और एक दूसरे को दो बराबर भागों में बांटते हैं, ये भी सिद्ध करना। तो देखिए हम लोग कैसे लिखते हैं, सबसे पहले लिखेंगे ज्ञात है, ज्ञात है में लिखेंगे एक वर्ग ए बी सी डी, ये हम लोगों को ज्ञात है, एक वर्ग दिया गया है ए बी सी डी। सिद्ध क्या करना है हम लोग लिखेंगे, सिद्ध करना है। अब देखिए सिद्ध करना है हम लोग नंबर डाल के तीन कर लेंगे, ऐसे तीन चीजें हम लोगों को सिद्ध करनी है। एक तो सिद्ध करना है ए सी और बी डी एक दूसरे के बराबर होंगे विकर्ण, ए सी बराबर हम लोगों को सिद्ध करना है बी डी। फिर दूसरा नंबर हम लोगों को क्या सिद्ध करना है, समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। समद्विभाजित मतलब ए ओ बराबर ओ सी, ए ओ बराबर ओ सी तथा BO बराबर OD। समद्विभाजित मतलब दो बराबर भागों में बांटना। एक तो हम लोगों को ये सिद्ध करना है। तीसरा हम लोगों को क्या सिद्ध करना है, तीसरा समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, मतलब ये कोण ये कोण एक दूसरे के बराबर होंगे और 90 अंश के होंगे। तो हम लोग लिखेंगे कोण ए ओ डी, कोई भी दो हम लोग ले सकते हैं, कोई भी दो, ए ओ डी हम लोग लिखेंगे कोण ए ओ डी बराबर कोण ये वाला कोण सी ओ डी, सी ओ डी बराबर 90 अंश। ये हम लोगों को सिद्ध करना है। अब देखिए बारी बारी से हम लोग सबको सिद्ध करेंगे, लिखेंगे प्रमाण, रचना कुछ करना नहीं है। अब प्रमाण में देखिए पहला नंबर हम लोग सिद्ध करते हैं, पहले ए सी बराबर बी डी दिया गया है, देखिए ए सी बराबर बी डी ये सिद्ध करना है। तो हम लोग पहले फिगर बनाते हैं, देखिए कौन कौन सा फिगर लेंगे ए सी और बी डी को सिद्ध करने के लिए। यहाँ पर किनारे हम लोग फिगर बना के समझते हैं, ऐसे देख सकते हैं आप लोग जो फिगर बना हुआ है D A B, D A B, और फिर यहाँ देखिए ऐसे बना हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है सी। यही दोनों त्रिभुज हम लोगों को लेना है। देखिए ए सी आएगा इस ए बी सी वाले त्रिभुज में और ये बी डी विकर्ण हमको सिद्ध करना तो आएगा ए बी डी में। इन दोनों त्रिभुजों को अगर हम लोग सर्वांगसम दिखा देते हैं तो हम लोग कह देंगे क्या, ए सी के बराबर होगा बी डी। तो यही हम लोगों को सर्वांगसम दिखाना। अब देखिए सर्वांगसम कैसे हम लोग दिखाते हैं, लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी, लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज ए बी डी में, ए बी डी में। अब इन दोनों त्रिभुजों में हमको सर्वांगसम दिखाने के लिए तीन चीजें बराबर करना है। तो एक तो आप लोग देख सकते हैं ये कोण बराबर है इस वाले कोण के, इस त्रिभुज और इस त्रिभुज में देखेंगे तो 90 अंश के हैं दोनों। और देखिए एक तो ये बराबर हैं एक दूसरे के, क्योंकि वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, आप लोग जानते हैं। और एक तो आप लोग देख सकते हैं ये दोनों त्रिभुजों में होगा, ये वाला भुजा इस वाले में भी और इस वाले में, तो तीन चीजें बराबर हो गई, तो हम लोग कहेंगे दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है। तो हम लोग लिखते हैं, देखिए ये वाला पहले ले लेते हैं हम लोग, ए डी के बराबर बी सी, या कह सकते हैं बी सी के बराबर ए डी। हम लोग लिखेंगे बी सी बराबर ए डी। कारण क्या लिखेंगे, वर्ग की भुजाएं। जब इतना लिख लेंगे तो ये हो गया कि वर्ग की भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। अब ये वाला कोण देखिए, कोण ए के बराबर है कोण बी, या कोण बी के बराबर हम लोग लिख सकते हैं कोण ए। लिखेंगे प्रत्येक नब्बे अंश। अब देखिए तीसरा हम लोग लिख सकते हैं ए बी के बराबर ए बी, दोनों में है उभयनिष्ठ है, हम लोग लिखेंगे ए बी के बराबर ए बी, कारण में लिखेंगे उभयनिष्ठ। तीन चीजें बराबर होंगी तो हम लोग लिखेंगे इसलिए त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम त्रिभुज ए बी डी। किस रूल से देख सकते हैं, भुजा कोण भुजा एस ए एस द्वारा। अब देखिए जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होगा तो हमको जो सिद्ध करना है कह सकते हैं ए सी के बराबर बी डी। हम लोग लिखेंगे इसलिए ए सी बराबर बी डी, लिखेंगे सी पी सी टी दो। अब देखिए एक चीज तो हम लोगों ने बराबर कर लिया, अब दूसरा हम लोग देखते हैं ए ओ बराबर ओ सी और बी ओ बराबर ओ डी कैसे सिद्ध करना है। अब देखिए हम लोग ये दूसरा नंबर सिद्ध करते हैं ए ओ बराबर ओ सी और बी ओ बराबर ओ डी। इसके लिए हम लोग कौन सा त्रिभुज लेंगे, यहाँ पर फिगर में देखते हैं। देखिए ये वाला त्रिभुज हम लोग दोनों ले लेंगे तो यहाँ से हम लोग सिद्ध कर सकते हैं ए ओ बराबर ओ सी और बी ओ बराबर ओ डी। ये दोनों त्रिभुजों को अगर हम लोग सर्वांगसम दिखा दें तो हम लोग कह सकते हैं इस त्रिभुज का ए ओ उस त्रिभुज का ओ सी के बराबर है, इस त्रिभुज का बी ओ उस त्रिभुज के ओ डी के बराबर है। इन दोनों त्रिभुजों को हमको सर्वांगसम दिखाना है। सर्वांगसम दिखाने के लिए देखिए हम लोगों को तीन चीजें बराबर होनी चाहिए, तो हम लोग लिखते हैं ये दूसरा नंबर वाला हम लोगों को सिद्ध करना है। ये दोनों त्रिभुज हम लोग ले लेते हैं ए ओ डी, लिखेंगे त्रिभुज ए ओ डी तथा त्रिभुज बी ओ सी में, बी ओ सी में। अब इन दोनों त्रिभुजों में तीन चीजें बराबर होनी चाहिए, तो देखिए हम लोग क्या बराबर कर सकते हैं। ये देखिए ये कोण बराबर हो जाएगा इस वाले कोण के एकांतर कोण के कारण। आप लोग जानते हैं ये जब ये वर्ग के भुजाएं बराबर होती हैं और कोण नब्बे अंश के होते हैं, ये दोनों समांतर भी होते हैं एक दूसरे को, और जब समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटे तो एकांतर कोण बराबर होते हैं और ये कोण बराबर हो जाएगा इसके, ये भी एकांतर कोण होता है, तो दो एकांतर कोण हो गए। और ये देखिए ये भुजा इसके बराबर होगा क्योंकि वर्ग की भुजाएं बराबर होती हैं, तो तीन चीजें बराबर हो गई। तो हम लोग लिखते हैं, नाम लिखना होगा तो लिखेंगे ओ ए डी, हम लोग लिखेंगे कोण ओ ए डी बराबर कोण ये वाला कोण ओ सी बी, कारण लिखेंगे एकांतर कोण।
फिर देखिए ये इसके बराबर हो जाएगा, तो इसको हम लोगों को लिखना होगा तो लिखेंगे ओ डी ए, हम लोग लिखेंगे कोण ओ, कोण ओ डी ए बराबर कोण हो जाएगा ये वाला कोण ओ बी सी, ये भी एकांतर कोण है। अब तीसरा देखिए हम लोग ये बराबर कर सकते हैं भुजा ए डी के बराबर भुजा बी सी, ए डी बराबर बी सी, कारण क्या लिखेंगे, वर्ग की भुजाएं। तीन चीजें जब बराबर हो गई तो हम लोग कह सकते हैं, लिखेंगे इसलिए त्रिभुज ए ओ डी सर्वांगसम होगा त्रिभुज बी ओ सी के, कारण लिखेंगे कोण भुजा कोण द्वारा। अब जब देखिए सर्वांगसम दोनों त्रिभुज हो गए तो हम लोगों को जो सिद्ध करना है लिख सकते हैं, लिखेंगे ए ओ बराबर ओ सी, हम लोग लिखेंगे इसलिए ए ओ बराबर ओ सी तथा बी ओ बराबर ओ डी, लिखेंगे सी पी सी टी द्वारा। जो लोग ये वाला वीडियो देख रहे हैं, अगर इससे पहले वाला वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग वो भी देखेंगे तभी ये सारी बातें समझ में आएंगी। हमने जो त्रिभुज चैप्टर पढ़ाया हुआ उसमें हमने बताया हुआ सर्वांगसम किसको कहते हैं, कैसे सर्वांगसम होता है, सर्वांगसम का रूल क्या है, तो आप लोग त्रिभुज वाला चैप्टर देखेंगे तभी ये सारी बातें समझ में आएंगी। तो इस तरह से देखिए ये भी हम लोगों ने प्रूव कर लिया। एक और इसमें प्रूव करना है, देखिए तीसरा नंबर दिया है कोण ए ओ डी, ये वाला कोण ए ओ डी और सी ओ डी नब्बे अंश के होंगे। इसमें कोई भी दो हम लोग लेके सिद्ध कर लेंगे नब्बे अंश के होंगे, क्योंकि समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, ये सिद्ध करना है। तो इसके लिए हम लोग इसको देखते हैं, आप लोग जल्दी से नोट करेंगे। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, अब देखिए ये दोनों को सिद्ध करने के लिए हम लोगों को पहले ये दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम दिखाना होगा। जब सर्वांगसम हम लोग दोनों को दिखा लेंगे तो हम लोग कहेंगे ये कोण इसके बराबर है और फिर वहां से हम लोग सिद्ध करेंगे। ये दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम दिखाना होगा तो हम लोग लिखेंगे त्रिभुज ए ओ डी, हम लोग लिखेंगे त्रिभुज ए ओ डी तथा त्रिभुज ये सी ओ डी में। अब देखिए जब सर्वांगसम दिखाना है तो तीन चीजें बराबर होनी चाहिए। तो एक तो हम लोग लिख सकते हैं ए डी के बराबर डी सी, क्योंकि वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, तो हम लोग लिखेंगे ए डी बराबर डी सी, कारण में लिखेंगे वर्ग की भुजाएं दूसरा हम लोग देखिए क्या सिद्ध कर हम लोग लिख सकते हैं, ये AO के बराबर OC, क्योंकि अभी हम लोगों ने सिद्ध किया हुआ है, तो हम लोग लिखेंगे AO बराबर OC, इस त्रिभुज का AO उस त्रिभुज का OC लिखेंगे सिद्ध से। तीसरा हम लोग ले लेते हैं ये OD बराबर OD, दोनों त्रिभुज में होगा, OD बराबर OD, कारण में लिखेंगे उभयनिष्ठ। तीन चीजें जब बराबर हो गई तो हम लोग लिखेंगे इसलिए त्रिभुज AOD सर्वांगसम त्रिभुज COD, तीनों भुजाएं बराबर हो गई हैं तो एस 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 द्वारा लिखेंगे। अब देखिए जब हम लोगों ने ये सिद्ध कर लिया दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, तो हम लोग ये लिख सकते हैं ये कोण इसके बराबर होगा। हम लोग लिख सकते हैं AOD बराबर, लिखेंगे इसलिए कोण AOD बराबर ये वाला कोण COD, COD, कारण लिखेंगे CPCT द्वारा। अब देखिए जब ये दोनों कोण बराबर हो गए, इसको हम लोग बना लेते हैं समीकरण एक, इसका हम लोग यूज करेंगे। अब देखिए हमको ये 90 अंश, ये भी 90 अंश सिद्ध करना, तो हम लोग लिख सकते हैं कोण AOD, हम लोग लिखेंगे चूंकि कोण AOD प्लस कोण COD बराबर होगा 180 अंश, क्योंकि दोनों कोण आपस में रैखिक युग्म है। यहाँ लिख लेंगे रैखिक युग्म, ये दोनों जोड़ने पर 180 होंगे रैखिक युग्म के द्वारा। लेकिन देखिए AOD बराबर COD है, तो AOD की जगह पर हम लोग COD रख सकते हैं। हम लोग लिखेंगे इसलिए कोण COD प्लस कोण COD बराबर 180 अंश। यहाँ पर हम लोगों ने समीकरण एक से लिया हुआ है, तो हम लोग लिख लेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से ये हम लोगों ने रखा। अब देखिए COD COD जोड़ेंगे तो दो कोण COD हो जाएंगे, दो कोण COD बराबर 180 अंश, तो कोण COD बराबर हो जाएगा, दो इधर गुणा में इधर आएगा तो भाग होगा, तो कोण COD बराबर होगा 90 अंश। ये हम लोगों को सिद्ध करना था और यहीं पर बराबर लिख लेंगे कोण AOD, COD और AOD दोनों बराबर हैं तो दोनों 90 अंश के हो जाएंगे। ये हम लोगों को सिद्ध करना था। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करना है। बाकी के बचे हुए क्वेश्चन आप लोग अगले पार्ट में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।